हेलो दोस्तों, महान cricketer master blaster Sachin Tendulkar की बेटी sara tendulkar ने वर्ल्ड कप फाइनल के लिए तैयारी कर ली है। sara tendulkar ने इंस्टाग्राम पर एक लेटेस्ट स्टोरी शेयर की है। sara tendulkar ने अपनी इस इंस्टाग्राम स्टोरी के जरिए फैंस को अपडेट दिया कि वह टीम इंडिया को चीयर करने के लिए अहमदाबाद की फ्लाइट पकड़ चुकी है। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। sara tendulkar अब अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में कल यानी रविवार को होने वाले वर्ल्ड कप फाइनल में टीम इंडिया को धमाकेदार अंदाज में चीयर करने के लिए तैयार है। वर्ल्ड कप 2023 की दो बेस्ट टीम भारत और ऑस्ट्रेलिया जब रविवार को फाइनल में आमने सामने होंगी तो दोनों टीम के खिलाड़ियों के बीच कुछ कड़ी व्यक्तिगत जंग भी देखने को मिलेगी। भारत टूर्नामेंट की एकमात्र अजेय टीम है, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने लगातार दो हार के साथ शुरुआत करने के बाद पीछे मुड़कर नहीं देखा। sara tendulkar भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच इस ऐतिहासिक वर्ल्ड कप फाइनल का हिस्सा बनने के लिए बहुत उत्साहित नजर आ रही हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ बुधवार को खेले गए वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में भी sara tendulkar टीम इंडिया को चीयर करने के लिए मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में मौजूद थी। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अहमदाबाद में कल होने वाले इस वर्ल्ड कप फाइनल के दौरान sara tendulkar अपने पिता सचिन तेंदुलकर के साथ टीम इंडिया का हौसला बढ़ाएंगी। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड कप फाइनल के दौरान अहमदाबाद शहर और नरेंद्र मोदी स्टेडियम में 6000 से अधिक सुरक्षाकर्मी तैनात किए जाएंगे। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने शनिवार को ये जानकारी दी। अहमदाबाद के पुलिस आयुक्त जीएस मलिक ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलियाई उप प्रधानमंत्री रिचर्ड मार्ल्स उन प्रमुख हस्तियों में से होंगे जिनके शहर के मोटेरा इलाके में आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के फाइनल के दौरान मौजूद रहने की उम्मीद है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।